दोस्तो जब भी आप लोग कोई वहिकल खरीदने जाते हो तो आप दुकानदार से ये जरूर पूशते हो कि उसका एवरेज क्या है यानि कि उस वहिकल का माइलेज कितना का है कुछ लोग इसे एवरेज बोलते है और कुछ लोग इसे माइलेज भी बोलते है एसे में यह important हो जाता है कि हम जो भी गाड़ी खरीद रहे है उसका mileage हमको पता हो तो mileage का simple मतलब यह होता है कि एक लिटर पेट्रोल में या फिर एक लिटर डिजल में हमारा वहिकल कितने किलोमीटर तक चल सकता है इसी को mileage बोलते है तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे तो वीडियो को पूरा last तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें थाके नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके तो एलो दोस्तो मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी वीडियो का माइलेज केसे निकालते हैं लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना जरूर बताईए कि आप लोगों के पास कौन सा वीडियो है दोस्तो आप जान लेते हैं कि वीडियो का माइलेज केसे निकालते हैं तो जब भी आप बाइक या कार को खरिदने जाते हैं तो सबसे पहले गाडी की माइलेज के बारे में ही आप पूछते हैं दुकान दार से क्योंकि ज्यादा ता लोग ये चाहते है कि ज्यादा से ज्यादा माइलेज वाली गाड़ी वो खरिद सके माइलेज पता करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी वहिकल का टेंक फुल खराना होता है यानि कि अपने वहिकल का जो टेंक है चाहे पेटरोल टेंक हो या चाहे डीजल टेंक हो उसे फूल करा लेना होगा और जब भी आप पेटरोल भराते हैं तो ध्यान रखिए कि हर बार एकी ब्रेंट का फ्यूल भराए क्यूंकि इसे चेंज करते रहने से भी माईलेज में अंत तो अगर आपने इंडियन ओयल का पेट्रोल या डीजल आप अपने वहिकल में डलवाते हैं तो सिर्फ उसी को डलवाई अगर किसी दूसरी कमपनी का डलवाते हैं तो सिर्फ उसे ही डलवाते रहिए गाडी में पेट्रोल भराते समय आप गाडी कितने किलोमीटर चली है उस उसे नोट करके उसके बाद रख लिजिये और उसके बाद ही आपको टैंक फूल करवा लेना है मतलब कि चोबी पेटोल लाफ गाड़ी में भराओ उससे पहले आपकी गाड़ी कितने किलोमीटर तक चली है उसे नोट करके रख लेना है यानकि उसके अंक को आपको किसी डाइरी या पेपर वगेरा में लिख लीजिए और उसके बाद आप उसका टेंक फूल करवा दीजिए फिर जब भी फ्यूल आधा रह जाएगा तो फिर से आप टें इसरी बार भराये गए फ्यूल से अगर आप डिवाइट कर देंगे तो आपकी कार की माइलेज निकलाएगी इसे आप एवरेज भी बोल सकते हो एक्जामपल के लिए अगर आपकी कार शेसो सांट किलोमीटर तक चली है और आपने उसमें 22 लिटर पेट्रोल डाला है तो आ दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही आज के वीडियो में हमने जाना एक वीकल का माइलेज कैसे निकाल सकते है तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इससे लाइक कर देजिएगा और यह से इनफोरमेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्रा करें दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टोपिक के उपर भी में कोई वीडियो बनाओ तो वो टोपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो